नमस्कार दोस्ते आज के इस वीडियों के नरब का तेहिदिल से सुवागत है और आज के इस वीडियों के नरब जानेंगे कि दरवय किसे कहते हैं और इसकी पृड़ासा क्या है और इसके बारे में आपको हम काफी अच्छी जान करेंगे मतलब आपके लिए वीडियो उपयोगी हो सकता है मगर आपको वीडियो को पूरा जरूर देखना होगा तब ही आप इस वीडियो की मदद से कुछ सीख सकते हैं आएए वीडियो को सुरू करते हैं मगर उससे पहले कृपया चेनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा देए आएए वीडियो को सुरू करते हैं और हम सबसे पहले बात करते हैं कि दोस्तों दर्वे को अंग्रेजी में लिक्विड के नाम से जन जतते हैं और ये लिक्विड ही असल में परदार्थ की एक अवस्ता होती है इसके लग दोस्तों अब हम बात करते हैं कि दर्वे की प्रिबासा क्या होती है दोस्तों अगर आप दर्वे के बारे में जानाना चाते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि इसकी प्रिबासा क्या है तो वे कुछ एसे हैं वे परदार्थे जिसका आयतन निश्चित होता है परंतु आकार जो होता है वे एनिश्चित होता है दर्वे कहलाता है यानि कुछ परदार्थ एसे भी होती ही जिनका आकार बदला जा सकता है या बदल सकता है क्योंकि उनका आकार एनिश्चित होता है अगर आप उन परदार परदार्थों का आयतन निश्चित होता है और ऐसे परदार्थों को दर्वे कहा जाता है जैसे कि दूद क्योंकि आप सभी दूद के बारे में जानती हैं और आपको पता है कि दूद क्या है असल में यह एक तरह का तरल परदार्थ की तरह ही होता है और इसे अगर अलग अका वाले बरतन में रखें तो ये दूद उसी बरतन का आकार गरण कर लेता है और इसका मतलब हुआ कि दूद का आकार निश्चित है क्योंकि इसे बदला रहा है या कह सकते हैं कि इसे बदला जा रहा है वहीं पर दूद की आईतन की बात करें तो वह हमेशा निश्चित होता है क और यही करण है कि दूद असल में दर्वे होता है। इसके लोग दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि दर्वे के अन्य उदारन क्या होती ही तो वह कुछ ऐसे हैं। दोस्तों दर्वे के कई अन्य उदरण हो सकती ही जैसे कि पानी, तेल, कीरोसीन, केरोसीन आदी सभी दर्वे ही होती ही क्योंकि इनका आकार बले ही बदला जा सकता है या बदल सकती ही मगर आयतन हमेशा निश्चित होता है तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि दर्वे वय होता है जिसका आकार एनिश्चित होता है और आयतन निश्चित होता है इसके लग दोस्तों अंत में एक बार आपन फिर बात कर लेते हैं कि दर्वे की प्रिबासा क्या होती है ताकि आपको दर्वे अच्छी तरह से याद हो जाई तो इसके प्रिबासा कुछ एसे हैं वे परदार जिनका आयतन निश्चित होता है परन्तु आकार जो होता है वे एन निश्चित होता है द्रविक कहला थाइंग आसा करते हैं कि दोस्तों आज का ये वीडियो आपके लिए काफी उपयोगी रहा होगा अगर आप कुछ पूछना हो तो कमेंट कर दी